नमस्कार दोस्तों, पूझा शिक्ती चैनल में आप सभी मेरे माहियों और मेहनों का बहुत बहुत स्वागत है, जैमातादी दोस्तों आज जिस नयविशे पर हम चर्चा करेंगे वो है हर्ताली का तीज का जो वरत तैवार है, वो कल के दिन पढ़ रहा है, जो कि बहुत इशुब रहता है, ये वरत कवारी करन्या और महिलाएं रखती हैं, कवारी करन्या अच्छे पती की कामना के लिए ये वरत करती हैं, तता विवाहित महिलाएं जो है पती की लंबी आयू तदा सौभाग्य वती होने के वरदान के लिए वरत रखती हैं ऐसा माना जाता है हर्ताली का तीज का वरत जो भी महिलाएं करती हैं उनके वंच में कभी भी जो है संतान प्राप्ती में रुकावट नहीं आती है संतान परंपर पुत्र पौत्र कन्याय जो है सदेव उनके परिवार में आती हैं तथा सौभागी लेकर आती हैं हर्ताली का तीज का वरत जो है करवा का चौत के वरत से भी बहुत जादा कठीन माना जाता है इसलिए जो महिला ये वरत पहली बार कर रही है उनके लिए कुछ खास बातों का दिहान रखना बहुत जरूरी है कुछ वरत के नियम होते हैं जिनने अगर सही तरीके से समझ लिया जाए तो वरत करने में काफी आसानी होती है सबसे पहले ये वरत जो है सुहागन महिला या कुवारी कन्या रखती है लेकिन एक बार वरत रखने के बाद आपको जीवन भर जो है इस वरत का नियम करना होता है अगर महिलाएं जादा बिमार होती हैं किसी साल तो उनके बतले में घर की अन्य महिला या फिर उनके पती भी इस वरत को रखकर उनका जो उस साल का नियम है वो पूर्ण कर सकते हैं वरत करने वाली महिलाएं जो हैं इस दिन उन्हें किसी पर गुसा नहीं करना चाहिए चुगली नहीं करनी चाहिए किसी को अपशब्द नहीं कहने चाहिए और खास तौर पर अपने मन को काबू में रखना चाहिए यानि कि अपनी भावनाओं को काबू में रखना चाहिए सह एश्या जो है खास तोर पर जब हम रोते हैं ऐसा कोई भी कारण ना बने जिससे कि उनके वरत में बाधा आए मानने ताहा है ऐसा वरत ऐसा करने पर अगर उस दिन जैसे लड़ाई जगड़ा होता है या कोई रोता है उस घर में या कलेश होता है तो ये वरत जो है अधूरा रह जाता है क्योंकि ये शिव जी और पारवती जी को समर्पित वरत है शिव जी जो है शांती के प्रतिक माने जाते हैं तता सौमेता के प्रतिक माने जाते हैं वही पारवती माता भी जो है प्रेम की अफ्तार मानी जाती हैं तो अगर आप अपने अराद्धी को जो है समर्पित वरत कर रहे हैं उसके बाद अगर घर में कलेश हो रहे हैं लड़ाई जगड़े हो रहे हैं तो ये वरत जो है कहीं ना कहीं आपका अधूरा रहे जाएगा इसके अलावा अगर आप वरत को रख र इस वरत में सोने की मनाई होती है, यहाँ तक कि रात को भी सोना वरजित होता है, जो कि आपको की और बतbin पुस्टक मिल तक उसी में कथा रहेगी, आपको संपूर्ण जानकारी जो है उसमें प्राप्त हो जाएगी, ऐसा माना जाता है रात के समय सोने पर जो है महिला आएं अ भजन किर्तन किये जाते हैं खुशाली का मौसम होता है और इस दिन जो है सुहागन महिलाओं को सोला सिंगार जो है अवश्य करना चाहिए जो कपड़े होंगे वो नए कपड़े होने चाहिए अगर पती ने आपको कोई प्रेम सोरुप कपड़े दिये हैं तो उन्हें जरूर दारन करें जो उनके द्वारा दिया गया कोई भी उपहार हो चोटा बड़ा आपको वो उस दिन जो है जरूर पहनना चाहिए जिससे की आपके प्रेम की व्रद्धी हो इस दिन सास के द्वारा दिया गया समान भी जो है बहुत शुब माना जाता है समाना जाता है अगर सास बहु को भेट स्वरूप सारी या सुहाग का कोई समान देती है या शिंगार का कोई समान देती है तो उससे बहु को सोभागी की प्रापति होती है व्रत के अगले दिन यानि सुर्य होने के बाद माता पार्वती जी को सिंदूर चड़ाने के बाद ही व्रज जो है आपका पून माना जाता है इस दिन जो है भोजन नहीं किया जाता है सोया नहीं जाता है तता संपून रूप से जो है आपको स्वच रहना होता है स्वच कपड़े मन की शुद्धता तता आपको जो है पून रूप से ये ध्यान रखना होत वैसे आपको पुस्तक में इसकी संपून जानकारी मिल जाएगी परन्तु मैं यहां पर आपको जो पुराने जो लोग जो हमारे दादी वगेरा ने बताये थे हमें मैं आपको वही सामगरी पूरी बता रही हूँ क्रिपय आप इसे लिख लीजिए गीली, काली, मिट्टी या बालूरेत, बेल पत्र, शम्मी के पत्ते, केले के पत्ते, धतूरे का फल, एफूल, आख का फूल, तुलसी, मंजरी, जनेओ, नाडा, वस्त्र, जो नए वस्त्र होंगे सभी प्रकार के फल, एफूल के पत्ते ले श्रीफल याने की जो पानी वाला नारियल होता है, ब्राउन कलर का, कलश, अबीर, चंदन, घी और तेल, कपूर, कुमकुम, दीपक और फुलहरा, विशेश प्रकार की पत्तियां जैसे मैंने कहा, आपको जरूर लेनी है इस दिन, क्योंकि इस दिन जो है, आप जितना प्रतीक माना जाता है, खास सवर पर इस दिन हमें हरे रंग की चूडियां काज की जरूर पहननी चाहिए, भगवान शंकर की पूजन और आर्ती जब हम करते हैं, तो उससे भी जो है, हमारे जीवन में शांती बनी रहती है, सुहागन महिलाओं को सिंदूर, महंदी, बिंद चूडि, काजल जो है, जरूर लगाना चाहिए, ताकि उनकी बुरी नजर भी दूर हो, जो उनके अंदर नेगिटिविटी आ गई है, वो भी दूर हो, तदा महंदी की हुजबू से जो है, उनके जीवन में प्रेम बनता है, शिंगार से उनके जीवन में सौंदरी की प्रा प्रेम बनता है, पटे पर जो है, पटा लकडी का होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखें, घर को स्वच्छ और तोरन मंडब आदिस सजाया जाता है, यानि कि आपको घर को पूरा स्वच्छ रखना है, और जो पटा है, उसको ऐस प्रकार बनाना है, जहां पर प्रेम जैस पश्चात देवताओं का हवन करकर जो है, आपको पूजन करना चाहिए, इस वरत का पूजन पूरी रातरी चलता है, प्रतेक पहर में भगवान शंकर की पूजा वा आरती होती है, तता इस बात का ध्यान दिया जाता है, कि दीपक जो है बुझना नहीं चाहिए, मा पारव बहुत जल्दी प्रसंद होकर आपको इस वरत का पूर्ण फल देती है, आप बीज मंत्र के बहुत सारे हैं, परंतु मेहा पर विशेश मंत्र आपको बताऊंगी, जो की बहुत शुब माना जाता है, वो है ओम उमाय नम्हा, ओम उमाय नम्हा, ओम उमाय नम्हा, यह अगर आप लगातार कहती हैं तो एक प्रकार से होता है जितनी बार आप व्रत में इसका उच्चारन करेंगी उतना ये जो है जागरत हो जाएगा मंत्र और माता पार्वती की जो है आपको आशिरवात प्राप्त होने लगेगा उसके साथ आप अगर शीव जी का मंत्र जैसे ओम नम जाप कर लेती हैं या आप ओम नमश्यवाय ही मैं कहूंगी क्योंकि ओम नमश्यवाय का जाप अगर हो जाता है तो आपको कभी भी जो है इस फल के जो है दुश प्रभाव देखने को जीवन में नहीं मिलेंगे फूजा होने के बाद जो है आप शिव जी को धोती अंगोच जी के आर्ती करेंगे और आप जो है शिव जी की परिक्रमा करते वे आपकी जो भी मनो कामना हो वो शिव जी से मांगेंगे माता पारवत्य को सिंदूर अर्पित करेंगे ककड़ी का भोग इस दिन बहुत शुब माना जाता है ककड़ी हलवे का भोग लगाए और फिर आप जो है उपास को पूर्ण करें अंत में सारी सामगरी को करतित करके एक गढढ़ा खोद के जो है इसे मिट्टी में दबा देंगे या नदी किराने ले जाकर या पानी में जो है इसे समर्पित करेंगे तो भाईयों और मैं आशा करती हूं आज के वीडियो आप सभी को बहु होगा हम फिर मिलेंगे किसी नए विशे पर चर्चा करते हूं आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए चैमाता दी दोस्तों